बिग बॉस 16 की लाइफ फीड में हर संडे होता है कैप्टनसी टास्क जो हमें मंडे एपिसोड में दिखाया जाएगा जहां इस अफते की कैप्टनसी के दावेदार थे शालीन, टीना, प्रियंका, सॉंदर्या और सुंबूल वही हो सकता है कि टीना के एविक्शन और फिर री एंट्री के बाद उसके कैप्टनसी की दावेदारी खारिज की गई होगी जिसके बाद इस अफते के बच्चे हुए कैप्टनसी के दावेदार है शालीन, सॉंबूल, सॉंदर्या और प्रियंका तो विवर्स आपको बता दे कि मंडे एपिसोड में अंकित की कैप्टनसी खत्म हो जाएगी और इस घर में होगा एक नया कैप्टनसी टास्क और उस टास्क को जीत कर सॉंबूल बन गई है इस घर की नई रानी वहीं इस कैप्टनसी टास्क में दोनों नई वाइल काट्स का भी योगदान रहा होगा सॉंबूल के इस घर की नई रानी बनने के बाद प्रियंका और सॉंदर्या बात करते है जहां प्रियंका कहती है कि मुझे वो अब कुकिंग की डूटी ना दे तो अच्छा है मैंने पिछले पूरे हफते कुकिंग ही की है वहीं कैप्टन ना बनने के बाद सॉंदर्या फिर से रूम ओफ सिक्स में ही राशन मैनेज करती नजर आई कैप्टन सी हारने के बाद प्रियंका और शालीन भी किचन में एक्स कैप्टन अंकित के हाथ की चाय पीते नजर आए फिर अंकित शालीन प्रियंका और विकास एक दूसरे से ये पूछते भी नजर आए कि कोई हमें हमारी डूटीज बता दो वही दूसरी तरफ शालीन और प्रियंका की बढ़ती दोस्ती को देख अंकित जेलस होते दिखाई दिए तो व्योर्स क्या कहेंगे आप इस घर की सबसे एक्टिव मेंबर सुम्बूल के कैप्टन बनने पे क्या वे अंकित से बहतर कैप्टन बन पाएंगी जिनने बिग बोस को बार बार ताना नहीं मारना पड़ेगा